गुरुजी प्लीज कुछ मोटिवेशन दे दो जिससे पढ़ाई अच्छे से करें। मेरा मानना यह है कि आपके माँ बाप और उनके हालात, आपके भाई बहन उनकी उम्मीदें आपके लिए सबसे बड़ा मोटिवेशन है। आज आप देखते हैं कमेंट में कितने लड़के कमेंट करते हैं कि सर वो मुझे छोड़ के चली गई, नौकरी नहीं लगी थी इसलिए। तो आपको भी ये डर होना चाहिए कि नौकरी नहीं लगी तो आपको भी वो छोड़ के चली जाएगी या वो कभी आएगी नहीं। तो ये मोटिवेशन काफी है। कोई आप पहाड़ नहीं खोद रहे हैं, कोई आप रतन टाटा बनने का टारगेट लेके नहीं बैठे हैं कि आपको अडानी बनना है या नरेंद्र मोदी बनना है। छोटे से टारगेट है सरकारी नौकरी लेने के लिए। इसमें भी अगर तुम्हारा इतना मोटिवेशन लग जा रहा है तो आगे जीवन में क्या करोगे बे? छोटे छोटे कामों में भी मोटिवेशन। साइकिल से जा रहे थे, चैन उतर गई, अब खड़े हैं रास्ते में, कोई कह रहा जा नहीं रहे, थोड़ा मोटिवेशन दे दो, चैन चढ़ा लो। जिंदगी हो या साइकिल, बेहतर तभी चलती है जब चैन चढ़ी हो, चाहे सगाई हो, उसमें भी चैन नहीं चढ़ेगी तो बवाल हो जाता है।